Hello everyone, welcome to Gyan ka Basta. जैसा कि आपने वीडियो का थंबनेल देखा होगा, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Mahatma Gandhi Kashi Vidyapeeth university के एमएससी जूलॉजी स्ट्रीम के कोर्स की। चूँकि आपके मास्टर्स कोर्स जूलॉजी सब्जेक्ट का सिलेबस नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के द्वारा चेंज किया गया है और इस बदले हुए पाठ्यक्रम के बेस पे आपका जो सिलेबस है उसमें क्या बदलाव किया गया है उसकी सारे इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो के थ्रू मिलने वाली है। आपके पेपर का पैटर्न क्या होगा और कितने पेपर होंगे, पेपर का क्या नाम होगा, ये सारे इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के थ्रू आपको मिलने वाली है। तो वीडियो में अंत तक बने रहें। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं आपके सामने आपके एमएससी जूलॉजी से रिलेटेड Mahatma Gandhi Kashi Vidyapeeth university के सिलेबस को दिखाया गया है। सिलेबस को बताने से पहले मैं आपको थोड़ी इंट्रोडक्शन दे दूं आपके कोर्स से रिलेटेड। आपका ये जो एमएससी जूलॉजी का कोर्स है, ये इसका जो एग्ज़ाम है आप वो सेमेस्टर प्रणाली के द्वारा कंडक्ट कराया जाएगा। इस तरह से इस एमएससी जूलॉजी जो कि दो वर्ष का कोर्स है, तो इस टू इयर्स के कोर्स में आपका जो एग्ज़ाम है वो हर छः महीने के टाइम इंटरवल पे कंडक्ट कराया जाएगा। इस तरह से आपको इस दो वर्ष के एमएससी जूलॉजी के कोर्स में टोटल चार सेमेस्टर एग्ज़ाम देने होंगे, जो कि हर छः महीने के टाइम इंटरवल पर कंडक्ट कराए जाएंगे। इस तरह से आपके टोटल चार सेमेस्टर कंडक्ट कराए जाएंगे, semester first, second, third and fourth. तो आप देखेंगे सेमेस्टर फर्स्ट एंड सेकंड ये फर्स्ट ईयर का आपका सेमेस्टर एग्ज़ाम होगा। सेमेस्टर थर्ड एंड फोर्थ ये आपका फाइनल ईयर का सेमेस्टर एग्ज़ाम कहलाएगा। तो इस तरह से देखिए आपके सेमेस्टर फर्स्ट एंड सेकंड ये प्रीवियस ईयर और सेमेस्टर थर्ड एंड फोर्थ ये फाइनल ईयर का एग्ज़ाम कहलाएगा, जो कि हर छः महीने के टाइम इंटरवल पर कंडक्ट कराया जाएगा। और ये जो आपका सेमेस्टर फर्स्ट और सेमेस्टर थर्ड का जो पेपर है, ये ऑड सेमेस्टर, चूँकि इसका नंबर ऑड है, और semester second and semester fourth even semester कहलाएगा, चूँकि इसका नंबर इवन है। तो इस तरह से टोटल चार सेमेस्टर आपको अपने एमएससी जूलॉजी कोर्स के दौरान देने होंगे। तो आइए देख लेते हैं आपके इस सेमेस्टर प्रणाली के द्वारा किस तरह से क्या सिलेबस आपके लिए निर्धारित किया गया है। तो यहाँ देखिए आपको दिखाया गया है, ये आपका जो सेमेस्टर कोर्स है एमएससी जूलॉजी से रिलेटेड, इसका सिलेबस नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के द्वारा निर्धारित किया गया है और वो कुछ इस तरह से है जो कि यूनिट वाइज दिया गया है। तो यहाँ पे आपके जो एग्ज़ाम हैं, देखिए आपको यहाँ पे बताया गया है कि ये जो है दो वर्ष का कोर्स है आपका एमएससी जूलॉजी का, जिसमें आपको प्रीवियस एंड फाइनल ईयर के बेस पे आपको एग्ज़ाम देने होंगे। हर साल में आपके दो सेमेस्टर के एग्ज़ाम कंडक्ट कराए जाएंगे, जो कि मैंने बताया। तो इस तरह से एक साल में आपके दो सेमेस्टर एग्ज़ाम कंडक्ट कराए जाएंगे। टोटल चार सेमेस्टर आपके इस एमएससी जूलॉजी कोर्स के दौरान दिए जाएंगे। तो आइए देख लेते हैं। और इस सेमेस्टर प्रणाली के द्वारा आपके कुछ सब्जेक्ट के टॉपिक भी चेंज किए गए हैं और उनका नंबर भी इंटरचेंज किया गया है। और इसके पीछे रीज़न ये है कि आपका अंडरस्टैंडिंग नॉलेज आपके पेपर से रिलेटेड डेवलप करना और आपके ज्ञान का विस्तार करना है। तो इस तरह से आइए देख लेते हैं आपके फर्स्ट सेमेस्टर में क्या सिलेबस निर्धारित किया गया है, जो कि आपको यूनिट वाइज बताया जाएगा। आप चाहें तो अपने सेमेस्टर के सिलेबस का स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं या आप चाहें तो इसका पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये आपके अंडरस्टैंडिंग लेवल के लिए दिया गया है। कॉन्सेप्ट क्लियर हो आपका, अपने पर्यावरण के बारे में आपको जानकारी हो। तो देखिए यहाँ पर आपके एमएससी जूलॉजी से रिलेटेड कोर्स के बारे में बताया गया है, जो कि two years full time programme है जूलॉजी सब्जेक्ट से एमएससी में। और ये जो आप देख सकते हैं यहाँ पे समझाया गया है, जो मैंने आपको बताया एमएससी प्रोग्राम दो पार्ट में डिवाइड होगा और इस तरह से एक पार्ट में आपके दो सेमेस्टर एग्जाम कंडक्ट कराए जाएंगे जो कि कुछ इस तरह से होंगे। पार्ट फर्स्ट में देखिए, फर्स्ट ईयर में फर्स्ट एंड सेकंड सेमेस्टर के एग्ज़ाम होंगे और पार्ट सेकंड में देखिए जो कि सेकंड ईयर भी कहला सक कहलाएगा, थर्ड सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर के एग्ज़ाम कंडक्ट कराए जाएंगे। तो इस तरह से आप देख सकते हैं फर्स्ट ईयर में आपके फर्स्ट सेमेस्टर और सेकंड सेमेस्टर के एग्ज़ाम कंडक्ट होंगे और सेकंड ईयर में आपका थर्ड सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर का एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा, जो कि हर सिक्स मंथ के टाइम इंटरवल पे कंडक्ट कराया जाएगा। आपके जो क्वेश्चन होंगे वो थ्योरेटिकल होंगे और चार पेपर आपके रिटन बेस पे होंगे हर सेमेस्टर में। तो आइए देख लेते हैं सेमेस्टर वाइज आपके सब्जेक्ट पेपर का नाम एमएससी जूलॉजी कोर्स के लिए। तो यहाँ देखिए आपके सेशन 2023 के एग्ज़ाम के लिए सेमेस्टर वाइज इस तरह से सिलेबस है आपका। देखिए फर्स्ट सेमेस्टर के लिए जो पेपर दिए गए हैं वो कुछ इस तरह से हैं। फर्स्ट है आपका नॉन कॉर्डेटा पेपर, सेकंड है bio statistics, bio informatics and bio instrumentation, and third paper है आपका एनवायरमेंटल बायोलॉजी का और फोर्थ लास्ट पेपर होगा बायोकेमिस्ट्री का। और एक आपका प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन होगा या डिसर्टेशन वर्क होगा जिसमें आपको प्रोजेक्ट फाइल या फील्ड वर्क दिया जाएगा जो कि आपके यूनिवर्सिटी या कॉलेज के द्वारा आपको बताया जाएगा। तो इस तरह से फर्स्ट सेमेस्टर के लिए ये चार पेपर थे जो कि आपके सेमेस्टर वाइज कंडक्ट कराए जाएंगे। फर्स्ट सेमेस्टर में चार पेपर के रिटन पेपर होंगे और उनका नाम कुछ इस तरह से था। और इसकी सिलेबस की फुल डिटेल हम आगे कंटिन्यू करेंगे। नेक्स्ट देखिए सेकंड सेमेस्टर को समझ लेते हैं। सेकंड सेमेस्टर के लिए जो आपके चार पेपर हैं वो कुछ इस तरह से है। फर्स्ट है paper number one Chordata, second है paper two animal physiology, third है cytology and genetics and fourth paper है मॉलिकुलर बायोलॉजी का। तो अपने पेपर टॉपिक से रिलेटेड प्रीवियस के क्वेश्चन पेपर को भी आप देख सकते हैं जिसकी वीडियो हमारे चैनल पर ऑलरेडी अपलोड की गई है। क्योंकि ये जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर होते हैं इससे आपको पेपर के पैटर्न को समझने में हेल्प मिलती है और बहुत से क्वेश्चन मिल जाते हैं जो कि आपके अपकमिंग एग्जाम में as it is routine as it is repeat कर दिए जाते हैं। तो इस तरह से जो क्वेश्चन होते हैं वो रिपीट किए जाते हैं। तो आइए नेक्स्ट देख लेते हैं थर्ड सेमेस्टर में आपके क्या पेपर हैं। फर्स्ट रहेगा आपका थर्ड सेमेस्टर में paper one applied zoology, second रहेगा डेवलपमेंट बायोलॉजी एंड थर्ड रहेगा इंडोक्राइनोलॉजी। और फोर्थ पेपर के लिए यहाँ आपको तीन ऑप्शन दिए गए हैं जिनमें से कोई एक आपको चूज करना है और वही आपका हो जाएगा paper fourth for semester third. तो देखिए फर्स्ट ऑप्शन आपका दिया गया है फिश टैक्सोनॉमी एंड मॉर्फोलॉजी, या इसे हम फिशरी बायोलॉजी भी कह सकते हैं। सेकंड ऑप्शन है entomology, morphology, physiology, development and ecology. इसमें आपको इंसेक्ट्स के बारे में स्टडी करनी है। थर्ड पेपर देखिए सेल बायोलॉजी से रिलेटेड है, साइटोलॉजिकल टेक्निक्स। यहाँ पे आपको कोशिका के टेक्निक्स के बारे में पढ़ना होगा। तो इस तरह से ये तीन टॉपिक दिए गए थे पेपर फोर्थ के लिए सेमेस्टर थर्ड में, और कोई एक आप चूज करेंगे अपने यूनिवर्सिटी या कॉलेज में जो भी अवेलेबिलिटी होगी उसके अकॉर्डिंग। तो इस तरह से ये देख सकते हैं आप, तीन पेपर में से कोई एक आपको चूज करना है फोर्थ पेपर के लिए, और बाकी तीन पेपर ये थे development biology, endocrinology and and applied zoology. तो ये था सेमेस्टर थर्ड के लिए आपके पेपर सब्जेक्ट का नाम। नेक्स्ट देखिए आते हैं सेमेस्टर फोर्थ पे। सेमेस्टर फोर्थ के लिए मैं बता दूं आपके टोटल तीन थ्योरेटिकल पेपर होंगे। तो इस तरह से तीन आपके थ्योरी पेपर होंगे और एक आपका डिसर्टेशन या प्रोजेक्ट फील्ड वर्क दिया जाएगा। तो देखिए फर्स्ट पेपर होगा आपका सेमेस्टर फोर्थ के लिए biosystematics and evolution, second paper होगा एनिमल बिहेवियर का, एंड थर्ड में भी देखिए सेमेस्टर थर्ड के ही तरह आपको तीन ऑप्शन दिए गए हैं। जो भी आप एक ऑप्शन चूज करेंगे सेमेस्टर थर्ड में उसी का पेपर इसमें थर्ड पेपर हो जाएगा। देखिए फिशरी बायोलॉजी से रिलेटेड या इंटेमोलॉजी और सेल बायोलॉजी, जो भी आप पेपर फोर्थ ऑप्ट करेंगे सेमेस्टर थर्ड के लिए वही आपका यहाँ सेमेस्टर फोर्थ में थर्ड पेपर हो जाएगा। तो इस तरह से ये थे सेमेस्टर फोर्थ के लिए आपके सब्जेक्ट पेपर के नाम, और एक आपका होगा डिसर्टेशन प्रोजेक्ट वर्क। तो इस तरह से सेमेस्टर फोर्थ में आपके तीन थ्योरेटिकल पेपर कंडक्ट कराए जाएंगे। अब हम देखेंगे सेमेस्टर फर्स्ट के फुल सिलेबस को, जो कि यूनिट वाइज आपको बताया गया है। सिलेबस की अच्छी नॉलेज होने से आप अपने पेपर की प्रिपरेशन और भी ज़्यादा अच्छे तरीके से कर पाएंगे, क्योंकि इन्हीं सिलेबस से आपका क्वेश्चन आपके एग्जाम में पुटअप किया जाएगा। तो बस आपको दिए गए सिलेबस को अच्छे से प्रिपेयर करना है। तो आइए देख लेते हैं MSc ZOOLOGY के इस सिलेबस को, जो कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के द्वारा निर्धारित किया गया है और सेशन 2023 से ये आपके क्वेश्चन पेपर में फॉलो अप किया जाएगा। तो आइए देखते हैं MSc ZOOLOGY semester first के लिए यूनिट वाइज आपके इस दिए गए सिलेबस को। तो सेमेस्टर फर्स्ट में आपका फर्स्ट पेपर रहेगा नॉन कॉर्डेटा का। नॉन कॉर्डेटा में देखिए फर्स्ट यूनिट के अंतर्गत आपको पढ़ना है प्रोटोजोआ, पोरीफेरा एंड सिलेंट्रेटा के बारे में। इसमें आपको प्रोटोजोआ के लोकोमोशन, मेथड्स ऑफ लोकोमोशन, इनके nutrition, holozoic nutrition, sporozoic, mixotrophic nutrition, reproduction, asexual, sexual, protozoa and इससे रिलेटेड डिजीजेस के बारे में ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस तरह से देखिए आप हर यूनिट में जो भी टॉपिक दिया गया है उससे आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन जरूर पुटअप किया जाएगा। नेक्स्ट देखिए पोरीफेरा के अंतर्गत आपको पढ़ना है skeleton, spicules and spongin canal system, इसके टाइप्स के बारे में, इसके फंक्शन के बारे में, तो इससे भी क्वेश्चन दिए जाते हैं, ये भी इम्पोर्टेंट है। पूरा सिलेबस ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए, बट कुछ टॉपिक जो होते हैं वो मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं। एक देखिए सेलेंट्रेटा, सेलेंट्रेटा के अंतर्गत इसमें पॉलीमॉर्फिज्म पर बेस्ड क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं। इनके पॉलीमॉर्फिज्म स्ट्रक्चर, एग्जाम्पल, इनकी एफिनिटीज़, एफिनिटीज़ यानी कि इनकी प्रॉपर्टी या गुण के बारे में बताना होता है, क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। तो इस तरह से सेलेंट्रेटा टॉपिक भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इनके पॉलीमॉर्फिज्म, मेटाजोअन कंडीशन और इनके कैरेक्टर पर बेस्ड क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट देखिए सेकंड यूनिट के अंतर्गत आपको पढ़ना है प्लेटीहेलमिन्थीज एंड एस्केलमिन्थीज के बारे में, इनके पैरासिटिज्म कैरेक्टर जो कि प्लेटीहेलमिन्थीज में पाया जाता है, एस्केलमिन्थीज में, पैरासिटिक एडॉप्टेशन, ट्रेमाटोड्स, कैस्टोड्स, इनका फिजियोलॉजिकल एडॉप्टेशन, लार्वल स्टेजेस भी इंपॉर्टेंट है, ट्रेमाटोड एंड कैस्टोड्स पे भी क्वेश्चन दिए जाते हैं। तो इस तरह से देखिए इसमें दिए गए टॉपिक भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिए यूनिट थर्ड में आते हैं। यूनिट थर्ड के अंतर्गत फर्स्ट पेपर के लिए आपको पढ़ना है एनिलिडा एंड ऑर्थोपोडा के बारे में। इसमें सेगमेंटल ऑर्गन के बारे में पढ़ना है, फिल्टर फीडिंग पर बेस्ड क्वेश्चन भी दिए जाते हैं, metameric segmentation, larval forms of crustacean, parasitism. तो इस तरह से देखिए ये टॉपिक भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट यूनिट फोर्थ जो कि लास्ट यूनिट है फर्स्ट पेपर के लिए, इसमें आपको मोलस्का एंड इकाइनोडर्मेटा के बारे में पढ़ना है। इसके अंतर्गत आपको respiration in Mollusca, torsion in Gastropoda, water vascular system and larval forms in Echinodermata. तो इस तरह से ये था फर्स्ट पेपर के लिए आपका यूनिट वाइज सिलेबस। नेक्स्ट देखिए सेकंड पेपर में आते हैं जो कि है biostatistics, bioinformatics and bio instrumentation. First semester के सेकंड पेपर के लिए unit wise syllabus. First unit में आपको पढ़ना है बायोसिस्टमेटिक्स के बारे में, बायोस्टैटिस्टिक्स के बारे में। यहाँ आप देख सकते हैं ये आपका सिलेबस है और इन्हीं टॉपिक को आपको अच्छे से प्रिपेयर करना है। यहाँ भी देखिए मीन मीडियन मोड, इस पर बेस्ड न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी एग्जाम में दिए जाते हैं।
नेक्स्ट देखिए सेकंड यूनिट में आपको पढ़ना है बायो इन्फॉर्मेटिक्स के बारे में। बायो इन्फॉर्मेटिक्स के अंतर्गत आपको पढ़ना है बायोलॉजी, IT, computers के बारे में, बायोलॉजिकल मेडिसिनल क्षेत्र में इसका क्या यूज़ है, क्लैडोग्राम, डेंडोग्राम और दिए गए इन पर्टिकुलर टॉपिक के फुल फॉर्म्स के बारे में शॉर्ट क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो इस तरह से आपको बायो इन्फॉर्मेटिक्स के अंतर्गत ये दिए गए पर्टिकुलर टॉपिक को प्रिपेयर करना है। नेक्स्ट देखिए यूनिट थर्ड में आते हैं। यूनिट थर्ड में आपको पढ़ना है बायोलॉजिकल टेक्निक्स के बारे में। बायोलॉजिकल टेक्निक्स में आपको पढ़ना है वर्किंग प्रिंसिपल, इसके टाइप्स, एप्लीकेशन, क्लोरोमेट्री, स्पेक्ट्रोफोटोमेट्री के बारे में, इलेक्ट्रोफोरेसिस, सेंट्रीफ्यूगेशन, ये क्वेश्चन भी पुटअप किए जाते हैं। नेक्स्ट देखिए आते हैं यूनिट फोर्थ पे। यूनिट फोर्थ में आपको पढ़ना है माइक्रोस्कोपी के बारे में, इसके principle, construction, compound microscope, electron microscope, इस तरह से ये था fourth unit for the paper second of semester first. यहाँ पर कुछ बुक्स भी सजेस्ट की गई हैं, आप देख सकते हैं, जिस पे स्टडी मटेरियल या रिसोर्स से आप अपनी पढ़ाई प्रिपेयर कर रहे हैं उसी से कंटिन्यू करें, बट दिए गए सिलेबस को कवर करते हुए इन्हीं पर बेस्ड क्वेश्चन एग्जाम में दिए जाएंगे। नेक्स्ट देखिए आते हैं सेमेस्टर फर्स्ट के थर्ड पेपर के लिए, जो कि है इन्वायरमेंटल बायोलॉजी का। और इन्वायरमेंटल बायोलॉजी के अंतर्गत आपको प्रिपेयर करना है फर्स्ट यूनिट से पॉपुलेशन इकोलॉजी के बारे में, इसके कैरेक्टरिस्टिक के बारे में, गो ग्रोथ पर बेस्ड क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, कौन सा ग्राफ बनता है, और इंटरस्पेसिफिक कंपटीशन, म्यूचुअलिज्म, कॉमेंसलिज्म, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है फर्स्ट यूनिट पे। नेक्स्ट देखिए सेकंड यूनिट से आपको पढ़ना है इकोसिस्टम के बारे में। इकोसिस्टम से आपके लॉन्ग क्वेश्चन पूछे जाते हैं, food web, food chain, energy flow chart. तो इस तरह से ये टॉपिक कवर करने हैं यूनिट सेकंड से। थर्ड यूनिट में देखिए आपको पढ़ना है एनवायरनमेंट के बारे में, environmental stress and strain, global warming, acid rain, ये टॉपिक भी देखिए इजी भी है और इम्पॉर्टेंट भी है, इससे भी एग्जाम में क्वेश्चन दिए जाते हैं। नेक्स्ट है यूनिट फोर्थ, जो कि लास्ट यूनिट है थर्ड पेपर से, और इसमें आपको पढ़ना है बायोडाइवर्सिटी के बारे में। बायोडाइवर्सिटी क्या होती है, इसके टाइप्स के बारे में, ये किस तरह से स्पीसीज को प्रभावित करती है, अल्फा बीटा स्पीसीज, इनके importance, significance, hotspot, parks, keystone species, indicators, ये सारे टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है। तो इस तरह से थर्ड पेपर के लिए दिए गए इस टॉपिक को आपको अच्छे से कवर करना है। नेक्स्ट आते हैं पेपर फोर्थ, जो कि है बायोकेमिस्ट्री का। तो फर्स्ट सेमेस्टर में पेपर फोर्थ बायोकेमिस्ट्री के लिए आपको यूनिट वाइज प्रिपरेशन करनी है और उसका सिलेबस कुछ इस तरह से है। फर्स्ट यूनिट में आपको पढ़ना है बायो एनर्जेटिक्स के बारे में। बायो एनर्जेटिक्स के अंतर्गत आपको पढ़ना है एलिमेंट्री थर्मोडायनेमिक्स के फर्स्ट एंड सेकंड लॉज के बारे में, किस तरह से थर्मोडायनेमिक्स का सिस्टम यूज़ किया जाता है, एनर्जी चेंज किस तरह से देखने को मिलता है, ऑक्सीडेंट रिडक्शन के बारे में पढ़ना है। तो ये टॉपिक आपको अच्छे से कवर करना है फर्स्ट यूनिट के अंतर्गत। नेक्स्ट देखिए सेकंड यूनिट। सेकंड यूनिट में आपको पढ़ना है एंजाइम्स के बारे में, एंजाइम्स के मैकेनिज्म के बारे में, इनका एक्टिवेशन किस तरह से पाया जाता है, किस तरह से ये हेल्प करते हैं, ये सारी टाइप्स आपको पढ़नी है यूनिट सेकंड में एंजाइम्स के अंतर्गत। नेक्स्ट देखिए थर्ड यूनिट में आपको पढ़ना है कार्बोहाइड्रेट के बारे में। कार्बोहाइड्रेट का क्लासिफिकेशन, स्ट्रक्चर, जनरल प्रॉपर्टीज, इसका सिग्निफिकेंस, इसके एग्जाम्पल्स, इससे भी क्वेश्चन दिए जाते हैं। ये देखिए इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये भी। नेक्स्ट फोर्थ यूनिट है। फोर्थ यूनिट में आपको पढ़ना है classification and significance of vitamins. Vitamins पर बेस्ड क्वेश्चन इसमें रहेंगे फोर्थ यूनिट के अंतर्गत। इनका क्या बायोलॉजिकल यूज़ है, कैंसर के बारे में, ऑन्कोजीन्स के बारे में, कार्सिनोजेंस के बारे में, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे भी क्वेश्चन एग्जाम में दिए जाते हैं। तो इस तरह से ये था आपके MSc zoology Mahatma Gandhi Kashi Vidyapeeth university के लिए फर्स्ट सेमेस्टर के चारों पेपर का सिलेबस। आशा है इस वीडियो के थ्रू आपको आपके MSc zoology फर्स्ट सेमेस्टर के चारों पेपर के सिलेबस को समझने में हेल्प मिली होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो के लिए MSc ZOOLOGY से रिलेटेड चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video guys. Please like, share and subscribe this channel. Till then stay happy, stay connected.